नमस्कार दोस्तों, दरभंगा रॉक्स में आपका स्वागत है। आखिरकार वो दिन आ ही गया जब खुटौना तक आ गई रेल। जी हाँ दो, दोस्तों, झंझारपुर और लौकहा के बीच में ये तस्वीर ऐतिहासिक है। खुटौना पहली बार लाइट इंजन आई और यहाँ पर सेल्फी लेने का दौर शुरू हो गया। रात के अंधेरे में जब ये ट्रेन आई और सीटी बजाती हुई दिखी तो लोगों में खुशी का ठिकाना नहीं रहा। स्थानीय लोग वहाँ पर पहुँचे और क्यों ना हो, क्योंकि करीबन सात साल के बाद लोगों को यहाँ पर ट्रेन की सीटी सुनने को मिली और ये ट्रेन आ गई है लाइट इंजन। अब इसके बाद मालगाड़ी के आने का सिलसिला शुरू होगा। तो खुटौना का जो मिशन था, जो प्रोजेक्ट था, वो पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब नेक्स्ट जो होगा वो खुटौना से लौकहा के बीच में जो सेक्शन बचा है वो उस पर काम होगा। तो खुटौना तक ट्रेन आ गई है, ये बड़ी चीज़ सामने आ रही है और ये तस्वीर बता रही है कि किस तरह से जो है रेल अब आगे बढ़ रही है और महरेल से आगे वाचस्पति नगर, अंडरठाड़ी, उसके बाद अब खुटौना, अगला पड़ाव खुटौना पहुंच गया है। आपको बता दें कि इस बीच में जो लंबे जो ट्रैक का बिछाने का काम है वो भी धुआंधार तरीके से चल रहा है और रिप्लेसमेंट जो होगा ट्रैक का, ताकि जो है इसको जो है बाद में फिर इसको ट्रैक पैकिंग मशीन से इसको फिर पैक किया जा सके। तो अभी बहुत सारा काम अभी बचा हुआ है, आ, लेकिन अगर रेलवे चाहे तो इसे दो तीन महीने में कंप्लीट कर सकता है। तो अब संभवतः मार्च तक में उम्मीद है कि खुटौना से ट्रेन सेवा शुरू हो जाएगी या फरवरी से भी शुरू हो सकती है। तो यहाँ तक ट्रेन आ गई है। अब जो है आ, देखना होगा कि ट्रेन सेवा जो है वो कहाँ से शुरू होती है। महरेल से महरेल तक तो चालू ही है, ये सी आर एस हो ही रहा है, हो ही चुका है और मालगाड़ी आ ही रही है, रैक वहाँ पर सीमेंट का रैक आ ही रहा है, तो तमाम चीज़ें हो रही हैं, लेकिन पैसेंजर जो है सेवा नहीं शुरू हुई है। अब देखना होगा कि वो पैसेंजर सेवा कब शुरू होती है और कौन से सेक्शन में शुरू होती है, क्योंकि अब तो लग, देखा जाए तो दो सेक्शन तैयार हो गया है एक तरह से, महरेल से वाचस्पति नगर और वाचस्पति नगर से खुटौना, दो सेक्शन आपके पास है, जिसमें कि वाचस्पति नगर तक तो एडवांस स्टेज में है काम और उसको सीआरएस करने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अब देखना होगा कि जो रेलवे का टारगेट है वो क्या वाचस्पति नगर तक सीआरएस कराने का है या फिर सीधे खुटौना तक कराने का है प्लान, क्योंकि अगर देखा जाए तो दोनों सेक्शन में ज़्यादा समय अब नहीं है, दोनों सेक्शन करीब करीब रेडी है। तो खुटौना तक जैसे लाइट इंजन आ गई है तो अब एक से दो महीना पर्याप्त है अगर इसको देखा जाए कि जो है एक से दो महीने के अंदर बाकी चीज़ें हो सकती हैं अगर रेलवे चाह ले तो। लेकिन अब देखना होगा कि रेलवे का जो वो है प्लान है वो क्या है या फिर काम किस रफ्तार से चल रहा है। तो लाइट इंजन पहुंचा दिया गया है, ये बड़ी चीज़ है। अब देखना होगा कि यहाँ पर जो ट्रैक रिप्लेसमेंट है वो कितने समय में होता है और बाकी जो प्लेटफॉर्म या स्टेशन बनना है उसकी क्या स्थिति है, वो सारा कुछ देखने के बाद ही सीआरएस को भेजा जाएगा। प्रस्ताव के आप निरीक्षण कर सकते हैं। तो देखना होगा कि रेलवे इसको क्या लेकर सोचती है। लेकिन सबसे जो इंतज़ार था लोगों का, क्योंकि खुटौना जो है वो एक अहम पड़ाव है इस सेक्शन में, यहाँ से काफ़ी यात्री ट्रैवल करते हैं और जब मीटर गेज की लाइन थी तो यहाँ से काफ़ी लोग दरभंगा और उससे आगे की यात्रा करते थे। लेकिन अब पिछले जो कई सालों से जो मान परिवर्तन का काम शुरू हुआ और मेगा ब्लॉक हुआ, उसके बाद से तो लोग ट्रेन भूल ही गए थे। लेकिन अब उम्मीद जगी है एक बार फिर से यहाँ के लोगों को, और ये तस्वीर निश्चित रूप से ऐतिहासिक है। और यही जो इंजन ट्रैक लेके आया है, लंबी ट्रैक, ये यही इंजन जो है इसने जो है वो ट्रायल किया है, खुटौना में पहुंचा है। तो ये इंजन आप देख लीजिए seven zero zero nine seven है, ये डब्ल्यू डी जी फोर है और यही चीज़ देखिए seven zero zero nine seven W G G four है और यू डी एल. तो ये ये वही इंजन है जो यहाँ पहुँचा है। और ट्रैक को अब जो है देखना होगा कि ट्रैक का काम जो है कब तक कंप्लीट होता है, क्योंकि अभी भी ट्रैक में जो है अभी एक से दो महीना लगेगा। अब यहाँ पर ब्लास्ट गिरेगा, फिर उसके बाद ट्रैक रिप्लेसमेंट होगा, लंबे रैक्स, लंबे ट्रैक्स लगाए जाएंगे, उसके बाद फिर ट्रैक पैकिंग मशीन आएगी। बहुत सारा अभी काम बचा हुआ है ट्रैक से रिलेटेड, ट्रैक की मजबूती को लेकर के, और उसके बाद ही उम्मीद की जा सके। तो अभी इस साल तो नहीं, इस साल तो निकल गया, अगले साल ज़रूर जो है वो कुछ अच्छी खुशखबरी मिलेगी और चुनाव से पहले ही मिलेगी, ऐसी संभावना है। क्योंकि अगर चुनाव मार्च में अगर होता है तो निश्चित रूप से उससे पहले ही मिल जाए। कोशिश होगी रेलवे की कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसको कम से कम समय में इसको कंप्लीट कर लिया जाए, ताकि इसका चुनावी लाभ भी सरकार को मिल सके। तो ये संभावना व्यक्त की जा रही है कि ये जल्द ही, मतलब संभवतः मार्च या अप्रैल से पहले ही इस ट्रेन, इस रेल सेवा शुरू हो जाएगी और खुटौना तक हम ट्रेन सेवा देख पाएंगे, ऐसी उम्मीद की जा रही है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारी सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं दरभंगा रॉक्स। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।